Welcome back friends, know your district series का पार्ट थर्ड लेकर आ चुके हैं। तो आज का जो हमारा ये सेशन रहने वाला है ये RAJOURI पे रहेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं without wasting any time. So friends, तो RAJOURI के बारे में आज हम देखेंगे। सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, RAJOURI is called as the land of kings. तो ये रिसेंटली एग्जाम में पूछा गया था, जूनियर असिस्टेंट के एग्ज़ाम में इसी साल पूछा गया था। तो लैंड ऑफ किंग RAJOURI को कहते हैं। और हिस्ट्री की बैकग्राउंड थोड़ी सी देख लेते हैं। होंग संग जो है चाइनीज़ ट्रैवलर है, 632 एडी में ये RAJOURI में विज़िट किया और इसने RAJOURI का नाम रखा था राजपुर। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि होंग संग जो चाइनीज़ ट्रैवलर है, जब ये RAJOURI से गुजरा तो इसने RAJOURI का नाम क्या रखा था, राजपुर। ओके, तो महाभारत की बात करें तो a kingdom called Panchal Desa mentioned in RAJOURI, its king Panchal Naresh. तो ये पंचल देसा जो है महाभारत के अंदर अगर हम बात करें तो पंचल देसा नाम से RAJOURI मेंशन है और जिस जो इसका जो किंग था वो था पंचल नरेश। तो ये जब आपको वर्ड सुनने को मिले कि पंचल देसा या पंचल नरेश, तो ये आप RAJOURI से ही लिंक करना सीधा। और ये पॉइंट भी याद रखना कि ये कहाँ पर मेंशन है, महाभारत में। ओके, अगर हम बात करें बुद्धिस्ट की, तो बुद्धिस्ट जो पीरियड है वो इस it is formed as a part of Gandhara territory. तो गांधे जो गांधार टेरिटरी है, जो गांधेरा इसको हम कहते हैं, वो अफ़गानिस्तान का एरिया था। तो अफ़गानिस्तान टेरिटरी के अंदर ही यह RAJOURI आता था बुद्धिस्ट के दौर में। Later it was in the domain of Dara Basanga. ठीक है, तो बाद में ये गांधा गांधार टेरिटरी से दारा जो बसंगा था उसके अंडर आ गया था RAJOURI। तो this is something about the RAJOURI history. तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो थोड़े से ज़्यादा डीप हो जाते हैं, तो आपको थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि RAJOURI, भिम्बर और नौशेरा, ये तीनों जो एरियाज़ हैं RAJOURI, भिम्बर और नौशेरा, were included in the territory Abhisar. तो अभिसार टेरिटरी जो एक पंजाब पंजाब किंगडम का हिस्सा था अभिसार टेरिटरी। तो ये टेरिटरी कौन से रीजन्स मिलकर बनाते थे, रोज RAJOURI, भिम्बर और नौशेरा। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ये एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ RAJOURI में मेंशन है। इसके बाद हम बात करें अल बरूनी के, तो Al Biruni visited RAJOURI with Sultan Masood in सोलह सॉरी दस सौ छत्तीस दस सौ छत्तीस ए डी में अल बरूनी ने विजिट किया RAJOURI में विद सुल्तान मसूद। तो ये पॉइंट भी कहीं ना कहीं बन सकता है important examination point of view से। और एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि ही रोट RAJOURI एज राजवी राजवारी। तो ये पॉइंट जो है अगर आपको पूछा जाए कि RAJOURI को राजवारी किसने कहा था, तो ये अल बरूनी ने लिखा था RAJOURI को as Rajwari in his book India. जो अल बरूनी ने बुक लिखी थी इंडिया, उसके अंदर RAJOURI को राजावारी के नाम से लिखा था। किसने? अल बरूनी ने दस सौ छत्तीस ए डी में।
अगर हम बात करें most important question of the Rajouri's history that is Mirza Zafarullah Khan ने लिखा था तारीख़ राजगान RAJOURI. तो ये पॉइंट जो है one of the most important point जो माना जा सकता है हिस्ट्री में कि मिर्ज़ा ज़फ़रुल्लाह खान ने तारीख़ राज राजगान RAJOURI जो है, तारीख़ राजगान RAJOURI किसने लिखी थी, ये RAJOURI की जो तारीख़ है, हिस्ट्री है, वो मिर्ज़ा ज़फ़रुल्लाह खान ने लिखी थी। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट माना जा सकता है। RAJOURI वाज कॉल्ड राज अवार, फिर उसको राजौर और फिर RAJOURI, इस तरह से नाम बदलता गया। पहले इससे यानी तारीख़ राजगान RAJOURI में मिर्ज़ा ज़फ़रुल्लाह खान ने RAJOURI को राजवार से लिखा, देन फिर वो आस्ता आस्ता से बदलते हुए राजौर बन गए, देन RAJOURI। तो ये पॉइंट कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट हो सकता है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे एंड पे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर डिस्कस होने हैं, तो एंड तक बने रहें। अकॉर्डिंग टू राजतरंगानी, तो राजतरंगानी के अकॉर्डिंगली हम जब बात करते हैं तो ये कहीं ना कहीं हिस्ट्री में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो RAJOURI emerge as a principality, तो RAJOURI एक प्रिंसिपलिटी थी अकॉर्डिंग टू राज तरंगानी दस एक हज़ार तीन ए डी में ये एक प्रिंसिपलिटी थी। और फर्स्ट रूलर जो इसका था राजतरंगानी के हिसाब से राजा पृथ्वी पाल था। तो ये इम्पॉर्टेंट सोर्स माना जा सकता है क्योंकि राजतरंगानी की बात चल रही है। तो लास्ट रूलर जो था अमना पॉल था ग्यारह सौ चौरानवे तक। तो ये कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट पॉइंट माना जा सकता है क्योंकि ये अथेंटिक सोर्स है, राजतरंगानी की बात चल रही है, तो एक अथेंटिक सोर्स माना जा सकता है कि दस सौ तीस ए डी में इसको ये एक प्रिंसिपलिटी थी और इसका फर्स्ट रूलर जो था वो राजा पृथ्वी पाल था और लास्ट रूलर जो था वो अमना पाल था जो ग्यारह सौ चौबीस को रूल कर रहा था। <clears throat> आगे हम बात करें एज़ पर द तारीख़ राजगान RAJOURI जो मिर्ज़ा ज़फ़रुल्लाह खान ने लिखी थी, Nuruddin who migrated from Punjab to RAJOURI revolt against the Amnapal. तो तारीख़ राजगान RAJOURI के अंदर मेंशन है आमना पाल जो लास्ट रूलर था RAJOURI का, इस राजतरंगानी के हिसाब से हम देखें तो नूरुद्दीन जो थे उनने वो जो पंजाब से आकर इन्होंने रिवॉल्ट इसके अमना पाल के ख़िलाफ़ किया था and he become a ruler, यानी नूरुद्दीन जो है रूलर बन गए थे। किसके बाद? आमना पाल के बाद जो रूलर बने हैं RAJOURI के वो कौन है? नूरुद्दीन। तो इसी तरह से मुस्लिम रूल जो है वो स्टार्ट हो गया। Muslim rule in the RAJOURI was started by Nuruddin by defeating the Amna Pal. तो ये पॉइंट आपको याद रखने हैं। ग्यारह सौ चौरानवे से लेकर अठारह सौ छत्तालीस तक जब तक सिख रूल शुरू होता है तब तक ये पूरा मुस्लिम रूल रहा है RAJOURI के अंदर। और जो इसके बिगनर हैं, फाउंडर हैं, वो नूरुद्दीन है। ये पॉइंट तारीख़ राजगान RAJOURI में मेंशन हुआ है। Okay, last Muslim ruler of RAJOURI की बात करें तो ये थे राजा Rahimullah Khan, last Muslim, first Muslim ruler Nuruddin, last Muslim ruler राजा रहीमुल्ला खान। तो ये दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट हो सकते हैं हिस्ट्री ऑफ RAJOURI से। ओके, तो अभी जो क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछा भी गया था मैं आगे मेंशन करूंगा अभी थोड़ी देर में, ये मियाँ हाथू के बारे में। तो इससे पहले थोड़ी चीज़ और देख लेते हैं। Raja Agarullah Khan fought against the Maharaja Ranjit Singh and Gulab Singh. Agarullah Khan जो थे इन्होंने महाराजा रणजीत सिंह और गुलाब सिंह के साथ लड़ाई लड़ी है। आफ्टर डिफीटिंग द राजा फ़कीरुल्लाह अठारह सौ सैंतालीस में गुलाब सिंह जो है चेंज द नेम राजपुर, यानी गुलाब सिंह राजा फ़कीरुल्लाह को हराने के बाद RAJOURI पे इन्होंने कब्ज़ा कर लिया और जो है RAJOURI का नाम रामपुर जो है रख दिया था। ये आपको याद रखना है कि RAJOURI का नाम रामपुर भी रहा है और ये रामपुर किसने रखा था? गुलाब सिंह ने, महाराजा गुलाब सिंह ने। जो गुलाब सिंह थे इन्होंने अपॉइंट किया था मियाँ हातू को। अब यहाँ आते हैं क्वेश्चन, देखो मियाँ हातू जो है उसको किसने अपॉइंट किया था? गुलाब सिंह ने, ठीक है, as a governor of RAJOURI. This is one of the important question. ये क्वेश्चन ये बनता है और जो अभी रिसेंटली पूछा भी गया था क्वेश्चन जो है कि दंडीदार फोर्ट कौन सी जगह पर पाया जाता है, तो दंडीदार फोर्ट RAJOURI में है। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है और ये किसने कंस्ट्रक्ट किया था ये पूछा जा सकता है, तो मियाँ हाथू ने दंडीदार फोर्ट जो RAJOURI का है फोर्ट ये कंस्ट्रक्ट, कंस्ट्रक्ट किया था। तो ठीक है, तो ये दंडीदार फोर्ट जो है RAJOURI का इम्पॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा ही कंस्ट्रक्टेड यानी Mian Hathu constructed the temple between the थाना, थाना नाला near RAJOURI city. Near RAJOURI city के नज़दीक थाना नाला है, वहाँ पर टेम्पल बनाया था इन्होंने। After Mian Hathu RAJOURI was converted into tehsil and affiliated with Bhimber district. तो ये बड़ा अजीब आपको लग रहा होगा, भिम्बर तब डिस्ट्रिक्ट थी उस दौर में और RAJOURI को एज ए तहसील जो है ये <clears throat> रखा गया था भिम्बर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। तो मियाँ हाथू का बारे में आपने याद रखना है, इसको किसने अपॉइंट किया था? गुलाब सिंह ने as a governor of RAJOURI, और दंदीदार फोर्ट जो है, फोर्ट जो है वो इसी ने बनाया था। After independence it became Poonch. अच्छा, अगर एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर मेंशन है कि 1904 में tehsil was separated from Bhimber and was affiliated with Reasi district, sorry RAJOURI district. तो इसको RAJOURI डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट यानी डिस्ट्रिक्ट का जो खिताब है इसको कब मिला? 1904 में। After independence it become Poonch RAJOURI district. आज़ादी के बाद इसको पुंछ RAJOURI डिस्ट्रिक्ट यानी, अ, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पुंछ और RAJOURI एक ही डिस्ट्रिक्ट हुआ करती थी। 1900 आगे आपको बताऊंगा ये दोनों डिस्ट्रिक्ट सेपरेट कब हुई थी, ये लिखा हुआ है उन्नीस सौ 1968 में, ठीक है, अट्ठासठ में, उन्नीस सौ अट्ठासठ में Rajouri emerge as a new district and it is curved out from Poonch. Poonch से RAJOURI को अलग कर दिया गया और RAJOURI एक नई डिस्ट्रिक्ट बन गई, पुंछ भी एक नई डिस्ट्रिक्ट बन गई थी। कब ये? उन्नीस सौ अट्ठासठ में, ये मैंने पिछली वीडियो में भी मेंशन किया हुआ है। और थर्टीन अप्रैल जो है सेलिब्रेटेड एज RAJOURI डे। तो RAJOURI डे जब बैसाखी होती है थर्टीन अप्रैल को तभी मनाया जाता है, तो ये आपको आसान रहेगा याद करना। टूरिस्ट डेस्टिनेशंस की बात करें तो दंदीदर फोर्ट जो है वो मियाँ हातू ने बनाया था, ये एक इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। उसके अलावा दूधाधारी टेम्पल जो है ये tallest temple in the city है, ये भी इम्पोर्टेंट है। उसके बाद शादरे शरीफ ज़ियारत जो बाबा गुलाम शाह बादशाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के नाम पे है, तो ये भी एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। इसके बाद कोटरंका बुद्धल जो है ये टूरिस्ट प्लेसेस हैं जब RAJOURI की। और इसके बाद कुछ करंट इवेंट्स जो हुए हैं वो आपके सामने हैं, जैसे कि पंचायत जमोला की बात करें, इसको चाइल्ड फ्रेंडली ग्राम पंचायत अवार्ड 2020 का मिला था। इसके बाद पंचायत दांदरी जो है ये गार्ड था नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार 2020। तो ये करंट अफेयर रहे हैं कुछ RAJOURI के, ये क्वेश्चन भी पूछे गए थे। <clears throat> तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं एक <clears throat> शॉर्ट रिवीजन में आपको एक मिनट में बता देता हूँ। मोस्ट अब मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं जो एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ यहाँ पर। देखो यहाँ ऊपर से चलते हैं, सीधा आ जाते हैं। सबसे पहले बात कि land of king, land of king RAJOURI को मैं सीधा बोलूँगा, अब लिखूँगा नहीं। तो लैंड ऑफ किंग किसको कहा गया है? RAJOURI को लैंड ऑफ किंग कहा गया है। उसके अलावा होंग सोंग ने इसको राजपुर के नाम से पुकारा। महाभारत में पंचल देसा के नाम से RAJOURI को पुकारा गया और पंचल नरेश जो है इसके रूलर रहे, किंग रहे हैं। बुद्धिस्ट की दौर की बात करें तो गांधर टेरिटरी के अंदर आता था RAJOURI, ये बुद्धिस्ट के दौर में, और बाद में ये दारा बसंगा के नाम से पुकारा जाने लगा और इसी जो डोमेन है इसके अंदर ये आ गया था RAJOURI। अब इसके बाद बात करें आगे, इसको RAJOURI, भिम्बर और नौशेरा तीनों को मिलाकर एक टेरिटरी बनी थी जिसका नाम था अभिसार। ये पंजाब किंगडम की एक टेरिटरी थी। उसके बाद अल बरूनी जब विजिट किए और अल बरूनी सुल्तान, सुल्तान मसूद के साथ दस सौ छत्तीस एडी में आए थे। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अल बरूनी ने RAJOURI का नाम राजा वारी रखा था। ये पॉइंट अगर पूछा जाए कि RAJOURI को राजा वारी किसने कहा था, तो अल बरूनी ने इसको कहा था। और ये इसकी जो बुक है अल बरूनी की इंडिया बुक, इसके अंदर भी मेंशन है। ओके, आगे चलते हैं। आगे पॉइंट आता है यहाँ पर आपका कि तारीख राज राजगान RAJOURI किसने लिखी है? जफ़र मिर्ज़ा ज़फ़रुल्लाह खान ने। ठीक है, ये point one of the most important point बनता है कि तारीख राजगान RAJOURI मिर्ज़ा ज़फ़रुल्लाह खान ने लिखी है। ओके, अकॉर्डिंग टू राजतरंगानी हम बात करें तो फर्स्ट रूलर कौन थे RAJOURI के? राजा पृथ्वी पॉल। ओके, और लास्ट रूलर कौन थे? अमना पाल। और मुस्लिम रूल जो है स्टार्ट हुआ RAJOURI में बाय नूरुद्दीन And was ended at Rahimullah Khan, Raja Rahimullah Khan. तो दोनों नाम याद रख रहे हैं मुस्लिम रूल के। ग्यारह सौ चौरानवे से लेकर अठारह सौ सैंतालीस तक मुस्लिम रूल रहा है RAJOURI में। तो आगे चलते जाएं, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट आता है कि मियाँ हाटू को अपॉइंट किया था किसने? गुलाब सिंह ने। और दंदीदार फोर्ट जो है ये कंस्ट्रक्ट किया था मियाँ हातू ने। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर माना जा सकता है। और 1904 में जो है इसको RAJOURI को भिम्बर डिस्ट्रिक्ट से अलग कर दिया गया था और आफ्टर इंडिपेंडेंस RAJOURI और पुंछ एक डिस्ट्रिक्ट बनाई गई थी। और उन्नीस सौ अट्ठासठ में RAJOURI को पुंछ से अलग करके एक न्यू डिस्ट्रिक्ट बना दी गई थी। 13 अप्रैल जो है सेलिब्रेट किया जाता है RAJOURI डे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको RAJOURI डिस्ट्रिक्ट से याद रखने हैं। अगर ये सीरीज़ आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी सजेशंस और कमेंट्स, सजेशंस और आइडियाज़ कमेंट्स में दे सकते हैं। Thank you for watching.